ओम शांति। प्यार के सागर शिव बाबा हमें निस्वार्थ प्यार देकर इस पुरानी रावण की दलदल से निकालते हैं, हमें अपने स्वधर्म में टिकना सिखाते हैं। तो आज शिव बाबा ने स्वधर्म में टिकने की कौन-कौन सी बातें कही और कौन सी ऐसी विधियाँ बताई जिससे हम माया की दलदल से छूट सकते हैं, आइए उन पर प्रकाश डालें। आज 11 जून 2021 के महावाक्यों की विशेष बातें इस प्रकार हैं। रावण की दलदल से निकलने वालों की निशानियाँ। इच्छा मात्रम अविद्या, एक बाप के सिवाय और कुछ भी याद नहीं करेंगे, इस शरीर को भी भूले हुए होंगे, पूरा वनवाह में होंगे। हम बच्चे क्या जानते हैं? पतित पावन एक ही बाप है, सुख धाम और दुख धाम आधा आधा है। हमको शिव बाबा ने ब्रह्मा द्वारा अपना बनाए ब्राह्मण बनाया है। शिव बाबा हमको पढ़ा रहे हैं, हमको बाबा सुख धाम वाया शांति धाम में ले जा रहे हैं। हम यहाँ पाठ बजाने आए हैं, फिर जाना है। बाप को याद करने से विकर्म विनाश होंगे। बाबा हमारे लिए स्वर्ग लाया है। शिव बाबा की महिमा, ज्ञान का सागर, सुख का सागर, पतित पावन, प्यार का सागर, सर्व का सद्गति दाता। कौन सी बातें ऐसी हैं जो शास्त्रों में नहीं हैं, हम बच्चे जानते हैं। ये ज्ञान बाप ही बच्चों को सम्मुख देते हैं, मुख से बात कर रहे हैं। हमको शिव बाबा ने ब्रह्मा द्वारा अपना बनाए ब्राह्मण बनाया है। शिव बाबा का ये बच्चा भी है, वन्नी यानी स्त्री भी है। कितने बच्चों की संभाल की जाती है। अकेला मेल होने के कारण सरस्वती को मददगार बनाया है कि बच्चों को संभालो। ब्रह्मा बाबा हम बच्चों को क्या समझा रहे हैं? आत्माभिमान में रहना है, इसमें ही मेहनत है। यह मेरा फलाना है, यह मेरा है, यह याद रहता है। हम आत्मा भाई भाई हैं, ये भूल जाते हैं। यहाँ मेरा मेरा छोड़ना पड़ता है। मैं आत्मा हूँ, इनकी आत्मा भी जानती है। बाप समझा रहे हैं, मैं भी सुनता रहता हूँ। पहले मैं सुनता हूँ, भल मैं भी सुना सकता हूँ, परंतु बच्चों के कल्याण अर्थ कहता हूँ। तुम सदा समझो कि शिव बाबा समझाते हैं। विचार सागर मंथन करना बच्चों का काम है। जैसे तुम करते हो वैसे मैं भी करता हूँ, नहीं तो पहले नंबर में कैसे जाएंगे। संपूर्ण वफादार आत्माओं की निशानियाँ क्या हैं? हर वस्तु की पूरी पूरी संभाल करते, कोई भी चीज़ व्यर्थ नहीं जाने देते, संकल्प, समय और कर्म सब ईश्वरीय सेवा अर्थ लगाते, सब कुछ सफल करते।
हम बच्चों को किन बातों की खुशी होती है? चौरासी जन्म पूरे किए, अब हमको जाना है। यह बेहद का नाटक है। पाठ बजाने में हमको मज़ा आता है। हम बाप से पवित्रता, सुख, शांति का वर्षा ले रहे हैं। माया रूपी रावण की दलदल से जितना जितना निकलते जाते हैं उतना उतना खुशी होती है। हमें धारणा किन बातों की करनी है? मेरा मेरा सब छोड़ अपने को आत्मा समझना है। आत्माभिमानी रहने की मेहनत करनी है। यहाँ बिल्कुल वनवाह में रहना है। कोई भी पहनने खाने की इच्छा से इच्छा मात्रम अविद्या बनना है। पाठ बजाते हुए कर्म करते अपने शांति स्वधर्म में स्थित रहना है। शांति धाम और सुखधाम को याद करना है। इस दुख धाम को भूल जाना है। ये थी Aaj ki Murli की कुछ विशेष पॉइंट्स। आज हम सारा ही दिन अपने शांति स्वधर्म में स्थित रहने का अभ्यास करें और ये स्मृति में रखें कि जो कुछ भी हमें प्राप्तियां स्थूल रूप से होंगी वो अगले जन्म में 21 जन्मों के लिए, लेकिन इस समय हमें पूरा वनवाह में रहना है। ओम शांति।